Hi guys, welcome back to my channel Richesh Mehra vlogs और मैं हूँ रिचा। तो अभी टाइम हो रहा है दोपहर का। आज मैंने vlog बहुत ही ज़्यादा लेट स्टार्ट किया है। मैं आपको बता दूं कि आज हमारे दुर्ग में आ चुकी है धूप और वो भी बहुत अच्छी वाली धूप निकली है। इतने दिनों के बाद धूप निकली है तो आज मौसम बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो आप देख सकते हो कि धूप कितनी अच्छी आ रही है रूम। आज इतने दिनों के बाद घर में धूप आई है तो मैंने सारे कर्टन्स खोल के रख दिए है ताकि धूप अंदर आ सके। एंड गाइज मैं आप लोगों को गमले भी दिखाती हूँ जिसमें छोटे-छोटे पौधे आने स्टार्ट हो गए हैं, तो मैं आपको दिखाती हूँ ऊपर जाके।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि gamle में पौधे आना स्टार्ट हो चुका है और हर gamle में छोटी-छोटी सी दो पत्तियाँ निकल रही है, जो कि दोनों ही पत्तियाँ मुझे हर gamle की सेम ही लग रही है। मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा कि कौन से gamle में मैंने कौन सा बीज डाला हुआ था, बट इस बात की खुशी है कि कुछ ना कुछ तो लग ही गया है। जब पौधा बड़ा होगा तब समझ आएगा कि इसमें कौन सी sabjiya उग रही है। मुझे सिर्फ ये ग्रो बैग का ही याद है क्योंकि ग्रो बैग में मैंने धनिया का बीज डाला हुआ था और आप ये देख सकते हो कि दो दो पत्तियां निकली है, तो ये धनिया की ही पत्ती है। gamle में धनिया लगाना बहुत मुश्किल हो जाता, इसीलिए मैंने ग्रो बैग पे ही धनिया का बीज डाल दिया था। और खुशी की बात है कि धनिया का पेड़ लग चुका है। तो गाइज़ अब हम सिर्फ वेट ही कर सकते हैं कि कब पौधा बड़ा होगा और पौधे से sabjiya निकलेंगी, तभी हमको पता चलेगा कि कौन से gamle में कौन सा पेड़ है।
तो गाइज़ अभी बज रहे हैं दोपहर के तीन और आज मैंने खाना नहीं खाया है क्योंकि मेरे हस्बैंड को आज आने में लेट हो गई। तो आज मैं अपने लिए बना रही हूँ ओट्स। यहाँ पे बन रहा है मेरा ओट्स जो कि ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गया है। कभी-कभी ऐसा होता है कि, अम, आपको कुछ और खाने का मन होता है। गाइज़ मैं आप लोगों को अपनी आईज़ का कलर दिखाऊं कि मेरी आईज़ कौन से कलर की है। दूर से देखने से तो लगता है कि मेरी आईज़ ब्लैक कलर की है, बट मैं आपको धूप में दिखाती हूँ।
धूप में देखने से आइज़ का कलर समझ आता है, तो मेरी आइज़ का कलर ब्लैक नहीं है, मेरी आइज़ का कलर ब्राउन है। I hope कि आपको देखने से ब्राउन लग रहा हो।
तो गाइज़ यहाँ पे ओट्स बन चुका है और मैं जल्दी से ओट्स खाती हूँ क्योंकि इसके बाद भी मुझे बहुत सारे काम करने हैं।